जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 4 सितंबर 2023 से अगले 118 दिनों तक गुरु की उल्टी चाल किन राशियों को मालामाल करने वाली है। जानेंगे उन राशियों के बारे में जिन पर गुरु मेहरबान होने वाले हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में बृहस्पति को देवगुरु कहा जाता है। गुरु ग्रह सौभाग्य देने वाला ग्रह माना जाता है और पंचांग के अनुसार 4 सितंबर को गुरु मेष राशि में वक्री होने जा रहे हैं, यानी गुरु उल्टी चाल से चलने लगेंगे। ज्योतिष शास्त्र में देवगुरु बृहस्पति को ज्ञान और धन का कारक ग्रह माना जाता है। अगर गुरु की कृपा जातक को मिल जाती है तो ज्ञान, सुख, समृद्धि और वैवाहिक जीवन सुख में रहता है। इतना ही नहीं, गुरु संपन्नता और सुख सौभाग्य के कारक भी माने जाते हैं। यदि कुंडली में गुरु मजबूत होते हैं तो जीवन में खुशियां ही खुशियां रहती हैं। गुरु अपना राशि परिवर्तन एक साल में करते हैं। इस बीच में गुरु कभी अस्त, उदय या वक्री और मार्गी भी हो जाते हैं। तो ऐसे में 4 सितंबर को देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में वक्री होने जा रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति को ज्योतिष में शिक्षा, संतान का कारक भी माना जाता है। तो जानेंगे उन तीन राशियों के बारे में जिन पर गुरु बृहस्पति का भरपूर आशीर्वाद होगा। तो पहली राशि है मेष राशि। तो यहां देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में ही विराजमान है, यानी लग्न भाव में, और 4 सितंबर से आपके लग्न भाव में उल्टी चाल से चलने लगेंगे। सप्तम भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो गुरु की उल्टी चाल यहां जातकों को आध्यात्म की ओर ले जाएगी। धर्म कर्म के कार्यों में रुचि ज्यादा रहेगी, साथ ही धन लाभ के अवसर प्रबल होंगे और कैरियर में सफलता मिलेगी। जो काम पिछले काफी समय से रुके हुए हैं वो कार्य बनते हुए नजर आएंगे, यानी बिगड़ा हुआ कार्य जल्द पूरा होगा। अच्छी बचत करने में भी आप कामयाब होंगे। पर्सनैलिटी बेहतर से बेहतर होगी और आय में भी अच्छी वृद्धि होगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे और छात्रों को भी अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। जो लोग अपना खुद का कोई व्यापार व्यवसाय कर रहे हैं उन्हें भी अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, यानी मेष राशि के लोगों का करियर ऊंचाइयों पर होगा। इस दौरान आप जिस कार्य में हाथ डालेंगे वहां आपको सफलता ही सफलता मिलेगी। दूसरी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि के दसम भाव में देवगुरु बृहस्पति वक्री होने जा रहे हैं। तो ऐसे में इन जातकों को बेहद शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। नई नौकरी के अवसर मिलेंगे, करियर में उन्नति देखने को मिलेगी और जीवन में आ रही तमाम समस्याएं खत्म होंगी। कारोबार में वृद्धि होगी, बड़ा लाभ प्राप्त होगा, परिवार में सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होगी, यानी सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी और परिवार में सुख शांति का माहौल होगा। आपसी रिश्ते बहुत अच्छे होंगे। जो लोग प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं उनके लिए प्रेम की राह आसान होगी, यानी विवाह के भी योग बनेंगे। तो यहां गुरु की कृपा दृष्टि कर्क राशि के लोगों पर बनी होगी। धन धान्य में वृद्धि होगी, ज्ञान में वृद्धि होगी। साथ ही व्यापार व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी समय काफी मजबूती देने वाला होगा। और तीसरी राशि है dhanu rashi. धनु राशि के पंचम भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है, जो कि ज्ञान और धन के कारक ग्रह हैं। तो ऐसे में धनु राशि के लोगों के लिए कोई बड़ी खुशखबरी मिलने के योग बनेंगे। संतान सुख की प्राप्ति होगी। शिक्षा, जमीन, जायदाद संबंधित लाभ की प्राप्ति होगी। व्यापार में भी वृद्धि होने के आसार बनेंगे। इस दौरान धनु राशि के लोगों को कोई सुखद समाचार मिलेगा, जिससे परिवार में खुशी का माहौल होगा। तो समय काफी बलवान होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर।